महाराष्ट्र की राजनीति में जोड़ तोड़ का सीजन 2 जल्द, छिन जाएगी CM शिंदे की गद्दी, जाने क्या है वजह। महाराष्ट्र की मौजूद शिंदे फडणवीस सरकार पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर शिंदे फडणवीस सरकार का भविष्य टिका हुआ है। इस मुद्दे पर उद्धव ठाकरे गुट के मुखपत्र सामना में जमकर निशाना साधा गया। अखबार के कार्यकारी संपादक संजय राउत ने जमकर निशाना साधा है। राउत ने लिखा है कि महाराष्ट्र की राजनीति में जोड़ तोड़ का सीजन 2 आने वाला है क्या, इस पर बहस चल रही है। शिंदे गुट के 16 विधायक अपात्र होंगे, इसकी भरपाई के तौर पर एनसीपी के विधायक फोड़े जाएंगे। ajit pawar से लेकर हसन मुशरीफ तक ईडी का झमेला लगाया गया है, इसका अंत क्या होगा? बिग बॉस कौन बनेगा करोड़पति जैसे कार्यक्रमों का सीजन 1, सीजन 2 टीवी पर चलता ही रहता है। वैसे ही अब महाराष्ट्र की राजनीति में जोड़ तोड़ का सीजन चल रहा है। shivsena को तोड़ा या सीजन 1, अब एनसीपी को तोड़ा या सीजन 2 आ गया है। ऐसी चर्चा जोरों पर है। जोड़ तोड़ का ही मतलब लोकतंत्र है, यह अब कुछ लोगों ने तय कर लिया है। एक ही चर्चा संजय राउत ने सामना में लिखा है कि महाराष्ट्र की राजनीति में फिलहाल इतनी ही चर्चा चल रही है। विपक्ष के नेता ajit pawar भविष्य में क्या करेंगे? 15 विधायकों के साथ वह bjp में शामिल होंगे, ऐसा अयोध्या में गए शिंदे और bjp के विधायक छाती ठोक कर कह रहे थे। इन सब पर स्पष्ट खुलासा ajit pawar को ही करना चाहिए। ईडी और अन्य जांच एजेंसियों का झमेला ajit pawar उनके परिवार के पीछे लगा ही है। उनके जरंडेश्वर सहकारी चीनी कारखानों पर ईडी का छापा पड़ा है और कारखाना जब्त कर लिया गया है। लेकिन अब इस संबंध में ईडी ने जो चार्जशीट दायर की है उसमें पवार और उनके परिजनों का नाम नहीं है। फिर जरंडेश्वर खरीदी के लेन देन में मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों का क्या हुआ? या वो तमाम आरोप हैं और छापे राजनीति दबाव के लिए ही थे। ऐसी दहशत और दबाव की राजनीति महाराष्ट्र में कभी नहीं हुई थी। ईडी और सीबीआई की फाइल कभी बंद नहीं होती। संजय राउत ने सामना में लिखा है कि सर सेनापति संताजी घोरपड़े चीनी कारखाने के लेन देन को लेकर हसन मुशरीफ और उनके परिवार पर bjp ने हमला शुरू कर दिया है। मुशरीफ प्रताड़ित होकर bjp में जाएं, ऐसी कुल मिलाकर साजिश है। मुशरीफ शरद पवार की विश्वसनीय है, लेकिन जेल में किसी को भी नहीं जाना है। eknath shinde को भी जेल में नहीं जाना था, इसलिए उन्होंने bjp का मार्ग स्वीकार कर लिया। वह सीधे बेईमानों के सरदार बन गए। संजय राउत ने कहा कि मंगलवार की शाम उद्धव ठाकरे के साथ शरद पवार से मिला। उन्होंने कहा कि किसी को भी मन से छोड़कर नहीं जाना है, लेकिन परिवार को टारगेट किया जा रहा है। किसी को कोई व्यक्तिगत निर्णय लेना होगा तो वह उनकी समस्या है, लेकिन पार्टी के तौर पर हम bjp के साथ जाने का निर्णय नहीं लेंगे। पवार ने एक अच्छा मुद्दा रखा। आज जो डर से पार्टी छोड़ रहे हैं, मैं उनसे कहता हूं कि आपके bjp में जाने से टेबल पर रखी फाइल कपाट अलमारी में जाएगी, लेकिन यह ईडी सीबीआई की फाइलें कभी बंद नहीं होती।